सो हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Semester में। मैं हूं अमृत राय और आज हम डिस्कस करने वाले हैं Fundamentals of Marketing subject. इस एक लेक्चर में हम कवर करेंगे Fundamentals of Marketing के तीन चैप्टर्स जो आपके एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट हैं और आपके एग्जाम में डेफिनेटली उन इस टॉप इस चैप्टर से और इस चैप्टर में दिए गए टॉपिक से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर मैं बात करूं Fundamentals of Marketing subject की, तो सबसे पहला सब्जेक्ट जो आपका चैप्टर है इसमें वो है इंट्रोडक्शन टू मार्केटिंग। सबसे पहले आपको ये बताया गया कि बेटा मार्केटिंग होता क्या है। अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो आपने क्लास ट्वेल्थ में बिजनेस स्टडीज़ पढ़ रखा है, जिसमें आपने पढ़ा था बिजनेस स्टडीज़ का सेकंड पार्ट का बुक, जिसमें आपको मार्केटिंग के विषय में काफ़ी अच्छी नॉलेज दी गई थी। और एनसीईआरटी का बुक अगर आपने फॉलो किया होगा तो उसमें जितने भी कंसेप्ट्स आपको पढ़ाए गए थे क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में, वो कंसेप्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके यूनिवर्सिटी के सेमेस्टर एग्जाम्स के लिए। अगर मैं बात करूँ मार्केटिंग की, तो मार्केटिंग का मतलब होता है अगर आपने अपना प्रोडक्ट बना लिया है तो प्रोडक्ट को कस्टमर तक कैसे पहुंचाना है। फॉर एग्जांपल, आप एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं जो एक ईयरबड बनाते हैं या फिर एक फ़ोन बनाते हैं। जब आप वो फ़ोन बना लेंगे तो फ़ोन कहाँ रखेंगे? अपने कंपनी के वेयर हाउस में, स्टॉक के रूप में। लेकिन उस फ़ोन की जानकारी पहुंचाने किसको है? कंज्यूमर को। उस फ़ोन को बेचना किसको है? कंज्यूमर को। तो अगर वो सामान आप अपने वेयर हाउस में केवल रखे रहते हैं तो क्या आपके सामान की सेल हो जाएगी? डेफिनेटली नहीं। तो इसीलिए मार्केटिंग सब्जेक्ट को आपको पढ़ाया जाता है, क्योंकि सामान भला बना लेना केवल काफ़ी नहीं होता है, सामान को कस्टमर्स की निगाहों में लाना और इस प्रकार से लाना कि कस्टमर आपके सामान को देखते ही इन्फ्लुएंस हो जाए और वो उसको ख़रीदने के लिए मजबूर हो जाए। मार्केटिंग में हर वो टेक्निक आती है, हर वो तकनीक आती है जिसमें आप अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए पूरी कोशिश करते हैं। जैसे आप लोग मार्केटिंग का एग्जांपल देख सकते हैं, आजकल बड़े-बड़े जो ब्रांड्स हैं वो सेलिब्रिटीज़ से ऐड कराते हैं। जैसे आप बायजूस का एग्जांपल दे सकते हैं, जिसका ऐड जो है वो शाहरुख खान साहब कहते हैं करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं, जैसे मोक्ष अगरबत्ती एक बहुत बड़ी कंपनी है, उसकी उसकी जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो माधुरी दीक्षित जी हैं, वो उस ब्रांड का प्रमोशन करती हैं। तो मार्केटिंग इसीलिए किया जाता है ताकि हमारे प्रोडक्ट की मैक्सिमम सेलिंग हो सके और हम मैक्सिमम प्रॉफिट को जनरेट कर सके। लेकिन ध्यान से समझिएगा, क्या बिजनेसमैन का मकसद केवल प्रॉफिट कमाना होना चाहिए? बिल्कुल नहीं। मैं आपको बार-बार कहता हूँ, if you are going to become a businessman in your near future, आपको केवल प्रॉफिट कमाने के विषय में नहीं सोचना है, क्योंकि अगर आप केवल प्रॉफिट कमाने के विषय में सोचते हैं तो समाज का विश्वास आपके बिजनेस में थोड़ा कम होता है, क्योंकि आपका बिजनेस केवल प्रॉफिट ओरिएंटेड है।
अगर मैं बात करूँ मार्केटिंग कंसेप्ट की, तो पुराना जो मार्केटिंग कंसेप्ट था, जो पारंपरिक मार्केटिंग का कंसेप्ट था, ट्रेडिशनल मार्केटिंग कंसेप्ट जिसको कहते हैं या फिर क्लासिकल मार्केटिंग कंसेप्ट उसको कहते हैं, उस मार्केटिंग कंसेप्ट में बिजनेसमैन्स का या प्रोड्यूसर्स का केवल यही मकसद था कि मुझे कैसे भी करके ज़्यादा सेल्स करनी है और ज़्यादा सेल्स से मुझे ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट करना है। लेकिन आपको पता होगा कि पुराने ज़माने में एक कंसेप्ट चलता था जिसको आपने कंज्यूमर प्रोटेक्शन वाले चैप्टर में पढ़ा होगा। उस कंसेप्ट का नाम था कैविएट एम्पटर। क्या नाम था? कैविएट एम्पटर। ये कंसेप्ट कहता था लेट द बायर बिवेयर, मतलब हम कुछ भी बना रहे हों as a producer we are not responsible. Consumer अगर कुछ खरीद रहा है तो उसको देख के खरीदना चाहिए कि वो चीज़ उसके लिए यूज़फुल है या नहीं है। ट्रेडिशनल मार्केटिंग अप्रोच पूरी तरह से प्रोड्यूसर ओरिएंटेड था। वो जो प्रोड्यूसर बनाता था उसको बेचने पे मकसद उसका होता था। जबकि आज देश बदल रहा है, देश की सोच बदल रही है, तो ये जो कैविएट एम्पटर का कंसेप्ट है ये भी पूरी तरह से नेस्तनाबूद हो गया है। एक नया कंसेप्ट आया है जिसका नाम है दोस्तों कैविएट वेंडिटर। क्या नाम है? कैविएट वेंडिटर। कैविएट वेंडिटर कहता है लेट द सेलर बिवेयर, क्योंकि पहले के ज़माने में दुकानें बहुत कम होती थी, कंज्यूमर्स के पास ऑप्शंस बहुत कम होते थे, इसीलिए कंज्यूमर की मजबूरी थी कि वो आपके दुकान पे आए और आपसे सामान खरीदे। लेकिन आज आपका कंज्यूमर मजबूर नहीं है। ही और she has so many options, उसके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर वो आपकी दुकान पे आ रहा है तो आपको वो वैल्यू क्रिएट करना पड़ेगा अपने प्रोडक्ट में, अपने सर्विस में, ताकि वो आपकी दुकान पे आए। क्योंकि बिजनेसमैन्स बहुत सारे हैं आज की दुनिया में, कंपटीशन हर फील्ड में बढ़ गया है, बिजनेस के फील्ड में भी उतनी ही तेज़ी से कंपटीशन बढ़ रहा है। तो मॉडर्न मार्केटिंग अप्रोच कहता है कि बेटा अगर आप ये सोचेंगे कि हम जो बनाएंगे कस्टमर वो खरीद लेगा तो आप बिल्कुल गलत हैं। आपको पहले ये समझना पड़ेगा कि कंज्यूमर चाहता क्या है। कंज्यूमर की नीड को समझ के उसके नीड के हिसाब से एक अप्रोप्रिएट प्रोडक्ट आपको डेवलप करना पड़ेगा और उसी अप्रोप्रिएट प्रोडक्ट को अगर आप बेचेंगे तो कंज्यूमर आपके प्रोडक्ट को कंज्यूम करके सेटिस्फाई होगा एंड फाइनली वो आपके प्रोडक्ट की डिमांड को इंक्रीज़ करेगा। वो खुद तो कंज्यूम करेगा, दस लोगों को जाके बताएगा कि इस कंपनी का प्रोडक्ट बड़ा ही बेहतरीन है, आप भी खरीदिए। इसको हम कहते हैं माउथ मार्केटिंग। तो ये जो मॉडर्न मार्केटिंग अप्रोच है ये कहता है बेटा प्रॉफिट तो कमाना है हमको भी, क्योंकि हम भी बिजनेसमैन हैं, हम कोई समाज सेवा करने नहीं आए हैं, लेकिन हमको प्रॉफिट कमाना है थ्रू कस्टमर सेटिस्फेक्शन। कैसे प्रॉफिट कमाना है? कस्टमर सेटिस्फेक्शन से। अगर कस्टमर संतुष्ट है तो वो खुशी खुशी पैसा आपको देगा, अगर वो संतुष्ट नहीं है तो कभी आपका प्रोडक्ट नहीं खरीदेगा।
एग्जाम में पहला एमसीक्यू बनता है कि ट्रेडिशनल मार्केटिंग अप्रोच क्या कहता है। तो ट्रेडिशनल मार्केटिंग अप्रोच कहता है कि प्रॉफिट कमाना है ज़्यादा सेल्स करके, कुछ भी बना दो, प्रॉफिट कमाओ, सेल्स ज़्यादा करो, क्योंकि कंज्यूमर के पास ऑप्शन नहीं है, वो आपका ही प्रोडक्ट खरीदेगा। लेकिन आज दुनिया बदल गई है। मॉडर्न मार्केटिंग अप्रोच कहता है कि अगर आपको प्रॉफिट कमाना है तो पहले आपको कस्टमर की नीड को पहचानना होगा, कस्टमर की ज़रूरत को जानना होगा, उसके बाद आप उस प्रोडक्ट को डेवलप करेंगे, फिर आप प्रोडक्ट डिलीवर करेंगे, सेल करेंगे and thereafter customer satisfy होगा तो आपका प्रॉफिट बनेगा। ठीक है, चलिए, तो ये था बेसिक कंसेप्ट मार्केटिंग क्या होता है और मार्केटिंग के दो जो ट्रेडिशनल और मॉडर्न मार्केटिंग कंसेप्ट हैं ये क्या कहते हैं। चलिए, अब दूसरा टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फीचर्स ऑफ मार्केटिंग। मार्केटिंग की विशेषताएं कौन-कौन सी हैं। मार्केटिंग को हिंदी में विपणन कहते हैं, तो जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट होंगे वो नाराज़ नहीं होंगे, मैं दोनों ही लैंग्वेज को साथ में लेके चलता हूँ। तो जो विपणन की विशेषताएँ हैं वो कौन-कौन सी हैं, अगर मैं बात करूँ सबसे पहला फीचर की, सबसे पहले विशेषता की, तो सबसे पहले विशेषता में लिखा गया कस्टमर ओरिएंटेड। मार्केटिंग हमेशा कस्टमर के हिसाब से की जाती है, मतलब कस्टमर की जो नीड है उसको पहचानिए, कस्टमर क्या चाहता है आपके प्रोडक्ट में, उस प्रोडक्ट में वो चीज़ डालिए एंड there after आप उसकी मार्केटिंग करिए, तब आपका मार्केटिंग सक्सेसफुल होगा और आपके मार्केटिंग से इम्पैक्ट काफ़ी अच्छा आपके सोसाइटी में आप डाल पाएंगे। ठीक है, चलिए दूसरा है पार्ट ऑफ टोटल इन्वायरमेंट। जैसे आपने क्लास, अ, ट्वेल्थ में बिजनेस स्टडीज़ का सेकंड चैप्टर पढ़ा होगा बिजनेस इन्वायरमेंट, और अगेन आपने BCOM4 th semester में भी बिजनेस इन्वायरमेंट का एक सब्जेक्ट पढ़ा है जिसमें आपको पढ़ाया गया था कि बिजनेस एक इन्वायरमेंट में एग्जिस्ट करता है, बिजनेस का अपना खुद का एक पर्यावरण होता है और उस पर्यावरण में चाहे गलत हो बुरा हो सबका प्रभाव हमारे बिजनेस पे पड़ता है। मार्केटिंग भी बिजनेस इन्वायरमेंट से अलग नहीं है, marketing is also a part of business environment. तो दूसरा फीचर लिखा गया है पार्ट ऑफ टोटल इन्वायरमेंट, मतलब जो बिजनेस के आसपास का पर्यावरण है, बिजनेस का कॉम्पिटिटर, बिजनेस के जो राइवल्स होते हैं, जैसे मान लीजिए रिलायंस कंपनी है तो रिलायंस कंपनी की राइवल मान लीजिए, अ, टेलीकॉम सेक्टर में वोडाफोन है, एयरटेल है, तो उसको जब मार्केटिंग करना होगा तो उसको ये देखना होगा कि एयरटेल कैसे मार्केटिंग कर रहा है, वोडाफोन आइडिया कैसे मार्केटिंग कर रहा है और हम उससे भी बेहतर मार्केटिंग कैसे कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि मार्केट में आप अकेले प्लेयर हैं, आपकी मोनोपोली है, आप जो चाहेंगे वो करेंगे। ठीक है, आपको देखना पड़ेगा कि मार्केट के इन्वायरमेंट में चल क्या रहा है, उसके हिसाब से आपको अपना प्लान फॉर्मुलेट करना होगा, अपना मार्केटिंग टेक्निक डेवलप करना होगा। चलिए, तीसरा है स्पेशलाइज्ड बिजनेस फंक्शन। इसका मतलब क्या है?
आपको पता होगा क्लास ट्वेल्थ में आपने एक ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर पढ़ा था, जिसमें आपको पढ़ाया गया था कि आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन के सारे कामों को बांटना होता है, क्योंकि अक्सर ये मुहावरा कहा जाता है, आपने भी सुना होगा शायद, कि एक चना अकेले भार नहीं फोड़ सकता है। A single person can not do everything. एक इंसान अकेले सब कुछ नहीं कर सकता है, अगर सब कुछ करने की कोशिश करता है तो वो कुछ नहीं कर पाता है। स्पेशलाइज्ड बिजनेस फंक्शन का मतलब ये है कि ये बिजनेस का एक विशेष फंक्शन है, एक विशेष क्रिया है। जैसे आपको पता होगा कि बिजनेस में अलग-अलग डिपार्टमेंट्स बने होते हैं, अलग-अलग विभाग बने होते हैं, sales department, production department, purchase department, finance department. वैसे ही एक और डिपार्टमेंट बना होता है जिसका नाम होता है मार्केटिंग डिपार्टमेंट। तो दू-, तीसरा फीचर इसका हो गया स्पेशलाइज्ड बिजनेस फंक्शन। क्यों स्पेशलाइज्ड बिजनेस, बिजनेस फंक्शन है? क्योंकि ये बिजनेस का एक अभिन्न अंग है। अगर मार्केटिंग नहीं होगा तो आपका प्रोडक्ट सड़ जाएगा आपके वेयर हाउस में, कोई खरीदने नहीं आएगा। चलिए आगे बात करते हैं। मार्केटिंग एक सिस्टम है। फोर्थ फीचर है मार्केटिंग एक सिस्टम है। अब ये सिस्टम क्या होता है? आजकल ये शब्द बड़ा ही फेमस है। I think एक शख्स है उनके नाम की वजह से, शायद एलविश यादव उनका नाम है, बिग बॉस में शायद कुछ तो हुआ था, वो ये शब्द बड़ा फेमस है सिस्टम। लेकिन मुझे जहाँ तक पता है कि सिस्टम का मतलब क्या होता है, आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, ये शब्द आपकी ज़िंदगी में कई बार आया होगा लेकिन आपको पता नहीं होगा। चलिए आज जानते हैं सिस्टम क्या होता है। तो सिस्टम का मतलब तंत्र, हिंदी में तंत्र वो चीज़ होती है जो बहुत सारी चीज़ों से मिल के बनती है और वो बहुत सारी चीज़ें एक दूसरे पे डिपेंडेंट होती हैं। क्लियर नहीं हुआ? सिस्टम का मतलब आपकी body, for example you can say your body is a system. आपके बॉडी में बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, आपका हाथ, आपका पैर, आपके डिफरेंट ऑर्गन्स, और एक ऑर्गन के बिना आपकी बॉडी पूरी अधूरी होती है। वैसे ही मार्केटिंग एक पूरा सिस्टम है। इसका मतलब क्या है कि मार्केटिंग अपने आप में पूरा नहीं है, मार्केटिंग के अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, बहुत सारे तत्व हैं, उन सारे तत्वों को मिला के पूरा आपका मार्केटिंग बनता है। तो मार्केटिंग सिस्टम क्यों है? क्योंकि marketing is made up of so many elements, बहुत सारे तत्वों से आपका मार्केटिंग बनता है, आपका विपणन बनता है, इसीलिए मार्केटिंग को आप सिस्टम कह सकते हैं। I think आज से क्लियर होगा आपको कि सिस्टम किसे कहते हैं। सिस्टम मतलब दुनिया की कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें बहुत सारे एलिमेंट्स हैं and all the elements of that particular thing are inter related and interdependent. अगर वो सारे के सारे एलिमेंट्स इंटर रिलेटेड मतलब आपस में संबंधित हैं और एक दूसरे पे निर्भर हैं, यानी इंटरडिपेंडेंट हैं, तो उसको हम सिस्टम कहते हैं। चलिए पांचवा फीचर है marketing creates mutually beneficial relation. Marketing में केवल प्रोड्यूसर को अपना फ़ायदा नहीं देखना चाहिए। मैंने आपको पहले ही बताया, तो इस पांचवें फीचर में कहा गया है कि मार्केटिंग की मदद से आप एक म्यूचुअल बेनिफिशियल रिलेशन बनाते हैं। मतलब मार्केटिंग में आप ये कोशिश करते हैं कि मेरा भी फ़ायदा हो और कंज्यूमर का भी फ़ायदा हो। अब आप कहेंगे कंज्यूमर का फ़ायदा कैसे होगा? मैं बताता हूँ। कंज्यूमर का फ़ायदा ऐसे होगा, अगर आप मार्केटिंग कर रहे हैं तो आप मार्केटिंग में अपने प्रोडक्ट की जानकारी भी कंज्यूमर तक पहुंचाते हैं। That your product consist of that kind of ingredients, that kind of protein, vitamins, वो जो भी चीज़ें होती है प्रोडक्ट में। तो इससे कंज्यूमर अवेयर होता है, कंज्यूमर एजुकेटेड होता है, कंज्यूमर जागरूक होता है कि इस प्रोडक्ट में ये सारे विटामिन्स हैं, ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। तो इसीलिए कहा गया है कि मार्केटिंग से आपको हमेशा एक म्यूचुअल बेनिफिशियल रिलेशन इस्टेब्लिश करना चाहिए। मतलब आपका भी बेनिफिट हो, आपके बिजनेस का भी बेनिफिट हो और आपके कस्टमर, आपके कंज्यूमर का भी बेनिफिट हो। ठीक है, चलिए छठवां फीचर है marketing is a social function, यानी विपणन एक सामाजिक कार्य है। कैसे? आप सामान किसको बेचेंगे? इंसान को, ह्यूमंस को। Humans are the social animal. इंसानों से ही तो समाज बनता है और समाज से ही आपका बिजनेस बनता है। आप भी समाज के एक अभिन्न अंग होते हैं। तो मार्केटिंग एक सोशल फंक्शन है क्योंकि मार्केटिंग डायरेक्टली डील कर रहा है सोसाइटी से, सोसाइटी में रह रहे लोगों से, रह रहे कंज्यूमर से, इंसानों से। इसीलिए हम कह सकते हैं कि मार्केटिंग एक सोशल फंक्शन है। इसीलिए मार्केटिंग में हम सोसाइटी को सबसे ऊपर रखते हैं, सोसाइटी में रह रहे कंज्यूमर्स को सबसे ऊपर रखते हैं, क्योंकि हमको बेचना तो प्रोडक्ट उन्हीं को है। ठीक है, खुद को तो बेचेंगे नहीं, फिर प्रॉफिट कैसे होगा। चलिए, ये था आपका फीचर्स ऑफ मार्केटिंग। एक बार रिवाइज करते हैं मार्केटिंग की पांच विशेषताएं, I think छह विशेषताएं हमने देखी। पहला है कस्टमर ओरिएंटेड। मार्केटिंग हमेशा ग्राहक के हिसाब से की जाती है, कस्टमर के हिसाब से की जाती है। दूसरी चीज़, marketing is the part of total environment. Marketing आपके बिजनेस इन्वायरमेंट का एक अभिन्न हिस्सा है, आप बिजनेस इन्वायरमेंट से अलग मार्केटिंग को कंसिडर नहीं कर सकते हैं। तीसरा है मार्केटिंग एक स्पेशलाइज्ड बिजनेस फंक्शन है। जैसे आपके बिजनेस में अलग-अलग डिपार्टमेंट बने होते हैं, वैसे ही एक मार्केटिंग का एक स्पेशल डिपार्टमेंट बना होता है, एक विशेष विभाग बना होता है। मार्केटिंग एक सिस्टम है because marketing is made up of so many elements, इसलिए मार्केटिंग को हम सिस्टम कहते हैं। पांचवा है marketing creates mutually beneficial relation, मतलब मार्केटिंग से आपका मकसद होता है कि आपका भी प्रॉफिट हो, आपका भी बेनिफिट हो और सामने वाले कंज्यूमर का, सामने वाले कस्टमर का भी बेनिफिट हो। छठवां है सोशल फंक्शन। मार्केटिंग एक सामाजिक कार्य है। इसका तात्पर्य ये है कि मार्केटिंग में हम प्रोडक्ट किसको बेचते हैं, सोसाइटी में रह रहे इंसानों को, इसलिए मार्केटिंग एक सोशल फंक्शन है। I think आपको बहुत ही जल्दी क्लियर होगा ये सारी चीज़ें जो भी हमने अभी तक डिस्कस की हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं।
अगला टॉपिक है स्कोप ऑफ मार्केटिंग। विपणन का दायरा कितना है, मार्केटिंग का स्कोप कितना है। तो मार्केटिंग का स्कोप बहुत बड़ा है। सबसे पहले मार्केटिंग के स्कोप में रिसर्च आता है। आपको पता होगा हर एक ऑर्गेनाइजेशन में, जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एक आर एन डी डिपार्टमेंट बना होता है। आर एन डी मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट। इसका काम केवल ये होता है कि आप रिसर्च करिए, आप अनुसंधान करिए कि इस पर्टिकुलर मार्केट में, इस पर्टिकुलर कंज्यूमर को, इस पर्टिकुलर टारगेट ऑडियंस को किस प्रोडक्ट की नीड है, वो आप पहचानिए और उसी हिसाब से प्रोडक्ट की प्लानिंग करिए और वही प्रोडक्ट डेवलप करिए जो प्रोडक्ट आपके कंज्यूमर को चाहिए। ठीक है, तो मार्केटिंग का स्कोप पहला हो गया रिसर्च में कि मार्केटिंग में हम रिसर्च करते हैं। किस चीज़ का रिसर्च कर, करते हैं? कंज्यूमर्स के नीड्स का, कंज्यूमर्स के वांट्स का, और फिर हम प्लानिंग करते हैं कि हमें कौन सा प्रोडक्ट डेवलप करना चाहिए एंड फाइनली हम प्रोडक्ट डेवलप कर लेते हैं। चलिए, दूसरा स्कोप है marketing is helpful in exchange. Exchange का मतलब क्या होता है? एक्सचेंज का मतलब होता है transfer of ownership from seller to buyer. Hindi में इसको विनिमय कहते हैं। तो किसी भी चीज़ का अगर ट्रांसफ़र हो रहा है, स्थानांतरण, स्थानांतरण हो रहा है सेलर से बायर तक, विक्रेता से क्रेता तक, तो उसको हम एक्सचेंज कहते हैं। एक्सचेंज में बाइंग होता है, सेलिंग होता है, असेंबलिंग होता है। तो भाई मार्केटिंग का मकसद क्या है? मैक्सिमम प्रोडक्ट्स को सेल करना। तो marketing is also covered under exchange, ये भी इसका स्कोप हो जाएगा। तीसरा है फिजिकल सप्लाई। आप I think class twelfth में इतना तो ज़रूर पढ़े होंगे कि मार्केटिंग में फोर पीज होते हैं, फोर पीज ऑफ मार्केटिंग, जिसको फोर पिलर्स ऑफ मार्केटिंग भी कहा जाता है। पूरा जो मार्केटिंग की दुनिया है वो चार स्तंभों पे खड़ी है, फोर पिलर्स पे स्टैंड करती है। वो कौन-कौन से फोर पिलर्स होते हैं? Product, price, place and promotion. इसमें से जो तीसरा पिलर होता है इसका नाम है प्लेस। ये मार्केटिंग का बड़ा ही इंपॉर्टेंट पिलर होता है। अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपका सामान बन रहा है दिल्ली में, जो हमारे देश की राजधानी है, वहाँ बन रहा है, और आपके सामान की डिमांड है देवरिया में, गोरखपुर में, सलेमपुर में, तो आप उस सामान को गोरखपुर लाएंगे। It is also a part of marketing. मतलब जिस प्रोडक्ट की जिस प्लेस पे डिमांड है उसको उस प्रोडक्ट तक पहुंचाना, उसकी सप्लाई करना, उसका ट्रांसपोर्टेशन करना, वो भी मार्केटिंग के दायरे के अंदर आता है। चलिए अगला है marketing facilitates financing, standardisation and market research. तो मार्केट रिसर्च के बारे में चर्चा तो हमने कर ही ली है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है फाइनेंसिंग और स्टैंडर्डाइजेशन। अब ये फाइनेंसिंग क्या होता है? बिजनेस को पैसा कैसे आता है? एक पैसा लोन ले सकता है बिजनेस, शेयर इशू कर सकता है, डिबेंचर इशू कर सकता है, बॉन्ड्स इशू कर सकता है। वो शेयर मार्केट के बारे में आप लोग जानते ही होंगे, बहुत बेसिक चीज़ है। दूसरी चीज़, मार्केटिंग फाइनेंस जो स्पेशल फाइनेंस होता है, जो एक्चुअल फाइनेंस, स्पेशल नहीं, जो एक्चुअल फाइनेंस होता है मार्केटिंग आपके बिजनेस का, वो आता है प्रोडक्ट के सेलिंग से। आप सामान बेचते हैं, उसके बदले आपको जो पैसा मिलता है, this is finance that you earn, जिसको हम रेवेन्यू कहते हैं। तो मार्केटिंग अगर नहीं होता तो आप अज्यूम करिए कि आपका प्रोडक्ट बिक पाता, तभी बिक पाता जब कंज्यूमर को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिमांड होती है और उसके पास मार्केट में कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होता, तभी बिक पाता। लेकिन आज तो मार्केट के में कंज्यूमर्स के पास बहुत सारी डिमांड्स हैं, इसीलिए मार्केटिंग को ये कहा जाता है कि मार्केटिंग है तो फाइनेंसिंग हो पा रही है, हमारे पास पैसा आ पा रहा है। अगर मार्केटिंग ना होती तो कहीं ना कहीं हमारा प्रोडक्ट बिक नहीं पाता, हम एक रुपए का रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पाते, सड़े सड़े माल वेयर हाउस में ख़राब हो जाता, रखे रखे माल जो वेयर हाउस में आपका आपने रख रखा है स्टॉक के रूप में वो ख़राब हो जाता, लेकिन वो आप मार्केट में बिक नहीं पाता। तो मार्केटिंग ही है जिसकी वजह से आप फाइनेंसिंग कर पाते हैं, अपने बिजनेस में पैसा कलेक्ट कर पाते हैं। दूसरी चीज़ स्टैंडर्डाइजेशन। मार्केटिंग मदद करता है स्टैंडर्ड प्रोडक्ट को बनाने में। जैसे आजकल बहुत ही अनऑर्गेनाइज बिजनेसेस चलते हैं, आपको पता होगा, जैसे छोटे-छोटे जो प्रोडक्ट्स आते हैं, जैसे सुई जो है, I think आपने सुना होगा सुई का नाम, जो बुनने के काम आता है, स्टिचिंग के काम आता है। तो वो जो मार्केट है उसको बनाने का मार्केट, वो छोटे-छोटे जो क्रिएटिव इंडस्ट्रीज़ के लोग होते हैं वो करते हैं। उसमें स्टैंडर्डाइजेशन होता है। ध्यान से अगर आपने देखा होगा तो स्टैंडर्ड होता है कि ये बड़ी सुई है, ये छोटी सुई है, ये बीच वाली सुई है। This is called standard. आपको अपने प्रोडक्ट का एक स्टैंडर्ड बनाना है, एक साइज़ बनाना है, कस्टमाइज़ करना है कि अगर किसी को बड़े साइज़ की सुई चाहिए तो बड़ा भी अवेलेबल है, मिडिल वाला भी अवेलेबल है और सबसे छोटा वाला भी अवेलेबल है। जैसे शर्ट, टी शर्ट में ऐसा होता है, L size, XL size, double XL size, ठीक है, स्मॉल साइज़, ये सारी स्टैंडर्डाइजेशन के एग्जाम्पल हो गए। तो मार्केटिंग जब आप करते हैं तो आप समझ पाते हैं कि भाई हमारे मार्केट में हमारा टारगेट ऑडियंस कितने प्रकार का है, हम किसको टारगेट कर रहे हैं। हम छोटे बच्चे को टारगेट कर रहे हैं तो छोटे बच्चे की पसंद क्या है, उसके पसंद के हिसाब से हम एक स्टैंडर्ड प्रोडक्ट डेवलप कर पाते हैं। ठीक है, चलिए last topic of this chapter, importance of marketing, विपणन का महत्व क्या है। तो सबसे पहला मार्केटिंग का इंपॉर्टेंस ये है कि मार्केटिंग हमको मदद करता है नए प्रोडक्ट्स को इंट्रोड्यूस करने में मार्केट में, क्योंकि मार्केटिंग की मदद से हम कंज्यूमर्स की नई डिमांड्स को, नई नीड्स को समझ पाते हैं और उन नई डिमांड्स को समझ के नए प्रोडक्ट हम डेवलप कर पाते हैं। मार्केटिंग की वजह से सेल्स बूस्ट होते हैं। जैसे आजकल बहुत सारे फर्जी कोर्सेज आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे। जब आप, अ, कोई भी वीडियो प्ले करते हैं तो कुछ ऐसे आ जाते हैं वीडियोस जिसमें एफिलिएट मार्केटिंग का या फिर पता नहीं किसका किसका ऐड हो रहा होता है। आपको पता नहीं होगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि उन सारे प्रोग्राम, प्रोग्राम्स में होता कुछ नहीं है, कुछ नहीं होता है, फर्जी कोर्स होता है बिल्कुल।
उसमें नील बटा सन्नाटा कुछ नहीं होता है, लेकिन फिर भी वो मार्केटिंग कर रहे हैं तो उनकी सेल्स बढ़ जाती है। मतलब मार्केटिंग में इतनी ताकत है कि आपका प्रोडक्ट चाहे कितना भी वाहियात हो, चाहे कितना भी ख़राब हो, अगर आपने उसकी मार्केटिंग अच्छे से कर दी है, इन्फ्लुएंस क्रिएट कर दिया है, मार्केट में इम्पैक्ट क्रिएट कर दिया है that this is the best product, तो डेफिनेटली आपके प्रोडक्ट की सेल ज़्यादा होगी। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं इंक्रीज कंपनी रेपुटेशन। मार्केटिंग ज़्यादा होती है तो कंपनी की इज्जत भी बढ़ जाती है मार्केट में, कस्टमर की निगाह में। जैसे अक्सर ये चीज़ आप लोग महसूस करते होंगे, जैसे मैं बचपन में जब था तो मेरे यहाँ एक, एक मशीन आया था, ठीक है, किर्लोस्कर का मशीन था। तो मैं देखता था कि भाई किर्लोस्कर का प्रचार कब आ रहा है, उसका ऐड कब आ रहा है, तो मैं रिलेट कर पाता था कि जो मैं प्रोडक्ट यूज़ कर रहा हूँ उसका ऐड टीवी पे आ रहा है। तो इससे क्या होता है, कंपनी का इज्जत बढ़ता है, कंपनी का रेपुटेशन बढ़ जाता है। इसके अलावा कंपनी अगर अच्छे से मार्केटिंग करती है तो बहुत बड़े-बड़े रैंकिंग्स होते हैं मार्केटिंग के, मार्केटिंग की दुनिया में। जैसे अभी कुछ रैंकिंग्स के नाम आपको पता होंगे, रिसेंट इकोनॉमिक न्यूज़ अगर आप देखते होंगे तो, तो वो बिजनेसेस उन इंटरनेशनल ब्रांचेज और इंटरनेशनल एजेंसीज़ की नज़र में आती हैं, तो और भी ज़्यादा उनका इज्जत बढ़ जाता है, उनका रेपुटेशन बढ़ जाता है। चलिए अगला है source of new ideas. Marketing में हम करते हैं मार्केट की रिसर्च, तो मार्केट की रिसर्च से हमको नए नए आइडियाज़ मिलते हैं और नए नए प्रोडक्ट के विचार मिलते हैं। That's it. ये था आपका पूरा पहला चैप्टर। I think आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी दिक्कत होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। दूसरी चीज़, आप लोग सोच रहे होंगे कि सर क्या आप सारे के सारे चैप्टर्स कंप्लीट करने वाले हैं, क्योंकि Fundamentals ऑफ Marketing में तो लगभग सत्रह अठारह चैप्टर्स हैं और इस लेक्चर में हम तीन ही चैप्टर्स कवर करने वाले हैं। तो अगर आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि सारे के सारे लेक्चर्स आपको यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाएगा, तो आप एक बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं, क्योंकि आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, आपको पता होगा कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए इंटरनल कॉस्टिंग होती है और वो इंटरनल कॉस्टिंग को रिकवर करने के लिए हर ऑर्गेनाइजेशन एक प्रोडक्ट सेल करती है, जो हम भी सेल कर रहे हैं और सेल नहीं कर रहे हैं। हमारा मकसद है आप जैसे स्टूडेंट्स जो काफ़ी परेशान हो जाते हैं जैसे ही सेमेस्टर एग्जाम्स उनके पास आते हैं, उनकी मदद करने का। तो आपका सारथी कोर्स आपके targetgurukul ऐप पे आपका बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है और आपको बुला रहा है कि आइए हमसे जुड़िए और अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाइए, अपने अंदर के सेमेस्टर एग्जाम के डर को पूरी तरह से ख़त्म करिए। तो अभी तक अगर आपने सारथी ज्वाइन नहीं किया है तो ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है आपके पास, क्योंकि अब बचे हैं आपके एग्जाम में 20 से 25 दिन। अगर आपका एग्जाम 25 अप्रैल से होता है, 20-25 अप्रैल से, तो 20-25 दिन आपके एग्जाम में बचे हैं। तो आप जा सकते हैं, targetgurukul ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। इसके साथ ही साथ आपको लिंक मिल जाएगा Sarthi for BCom fourth semester WhatsApp group का, जिसमें ऑलरेडी ढाई हज़ार बच्चे एडेड हैं। अगर आप भी ऐड होना चाहते हैं तो आप उस लिंक पे क्लिक करके ऐड हो सकते हैं। अच्छा, WhatsApp Group में ऐड होने के बेनिफिट क्या है? WhatsApp Group में ऐड होने का बेनिफिट ये है कि आपको कंसिस्टेंटली वहाँ पे बहुत सारे गाइडेंस वीडियोस मिलते रहते हैं और कोई भी वीडियो अगर यूट्यूब पे अपलोड होता है तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल जाती है, क्योंकि यूट्यूब कभी-कभी नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे नहीं देता है। तो मैं वो वीडियो पर्सनली आपको भेजता हूँ आपके ग्रुप में। तो सभी स्टूडेंट्स WhatsApp Group जरूर ज्वाइन कर लेंगे, उसमें कुछ फ्री कंटेंट भी आपको मिलता है। इसके अलावा जो बच्चे हमारे WhatsApp Group में ऐड होते हैं उनको सम्मानित भी किया जाता है अगर उनका सेमेस्टर में अच्छा नंबर आता है। अभी हम लोग BCOM 4th semester के बच्चों को प्राइज़ देने वाले हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो सारथी ग्रुप में एडेड थे और उनका बहुत अच्छा स्कोर आया है। तो ऐसे ही अगर आपका भी 4th semester में अच्छा स्कोर आता है तो आपको भी सम्मानित किया जाएगा। चलिए, तो WhatsApp Group से ऐड हो जाइएगा और सारथी को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। This is the last opportunity. अगर इसके बाद आप ज्वाइन करेंगे तो आप उतना बेनिफिट डिराइव नहीं कर पाएंगे सारथी से। मैं जानता हूं कि आप में से हर बच्चा जो इस लेक्चर को सुन रहा है, हर बच्चा सारथी ज्वाइन करेगा, लेकिन इम्पॉर्टेंट क्या है दोस्तों, टाइम। अगर आप सारथी ज्वाइन करेंगे उस दिन जिस दिन आपका एग्ज़ाम है उसके एक दिन पहले, जैसे पिछली बार ऐसा हुआ था बहुत सारे बच्चों के साथ, जिस दिन एग्ज़ाम था उसके एक दिन पहले लगभग डेढ़ सौ बच्चे उसी दिन सारथी ज्वाइन किए, जिसकी वजह से हमारा ऐप भी क्रैश हो गया, क्योंकि हमारे ऐप का एक दिन में डेढ़ सौ आपने कोर्स बाई किया, इसके अलावा बहुत सारे और कोर्सेज हैं, लगभग तीस कोर्सेज हैं जो चलते हैं उस पर। तो इतने सारे कोर्सेज उस दिन बाई कर लिए बच्चे कि ऐप क्रैश हो गया। तो वो नौबत ना आए, इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि आप जाएँ और अभी सारथी से जुड़ जाएँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। चलिए, बहुत हो गया, आगे बात करते हैं सेकंड चैप्टर की। सेकंड चैप्टर का नाम है आपके मार्केटिंग कंसेप्ट। मार्केटिंग कंसेप्ट मतलब मार्केटिंग के अलग-अलग विचारधाराएं। सबसे पहला विचारधारा है मार्केटिंग का प्रोडक्शन कंसेप्ट। अब इससे बहुत सारे एमसीक्यूज आपके सेमेस्टर एग्जाम में पिछले साल बने हैं और इस साल भी डेफिनेटली बनेंगे। तो कीवर्ड्स जो मैं बताऊंगा जहाँ से एमसीक्यूज बनते हैं उनको ज़रूर याद रखिएगा। तो पांच मार्केटिंग कंसेप्ट्स की चर्चा आपके सिलेबस में की गई है। पहला है प्रोडक्शन कंसेप्ट, दूसरा है प्रोडक्ट कंसेप्ट, तीसरा है सेलिंग कंसेप्ट, चौथा है मार्केटिंग कंसेप्ट और च-, पांचवा है सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट या फिर सोशल मार्केटिंग कंसेप्ट। ध्यान से पांचों मार्केटिंग कंसेप्ट याद होने चाहिए। Production concept, product concept, selling concept, marketing concept, societal marketing concept. Let me repeat once again, production concept, product concept, selling concept, marketing concept, societal marketing concept. Exam का सबसे पहला MCQ, which of the following is not a marketing concept. Option दे देगा आपको production concept, product concept, selling concept, option D all of these. तो आपको ये पांचों के पांचों याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। सबसे पहला है प्रोडक्शन कंसेप्ट। ये क्या कहता है? प्रोडक्शन कंसेप्ट कहता है कि भाई हमको मतलब नहीं है कि कंज्यूमर को क्या चाहिए। ध्यान से, हमको मतलब नहीं है कि कंज्यूमर को क्या चाहिए, हमको मतलब ये है कि हम क्या बना रहे हैं, हम जो बनाएंगे हम ये मान के चलेंगे कि कंज्यूमर खरीद लेगा, जो ट्रेडिशनल मार्केटिंग अप्रोच करता कहता था, ठीक वही प्रोडक्शन कंसेप्ट कहता है। ध्यान से एक बार रीड करते हैं। Consumers will prefer products that are widely available and inexpensive. Managers focus upon achieving high production efficiency, low cost and mass production, mass distribution. Production concept highlight that a business can low cost by mass production. ध्यान से समझिएगा, प्रोडक्शन कंसेप्ट में एक प्रोडक्शन मैनेजर का, एक बिजनेसमैन का केवल ये मकसद होता है कि हमको बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाने हैं, मतलब हमको प्रोडक्शन लार्ज स्केल पे करना है ताकि हमारा कॉस्ट कम हो सके। क्योंकि आपने इकोनॉमी जब स्केल के बारे में पढ़ा होगा इकोनॉमिक्स में, जब भी आप प्रोडक्शन बहुत बड़े लेवल पे करते हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, जिसको हम इकोनॉमी जब स्केल कहते हैं। तो अगर बिजनेसमैन बड़े लेवल पे प्रोडक्शन करेगा तो उसका कॉस्ट कम हो जाएगा। जब उसका कॉस्ट कम हो जाएगा तो वो प्रोडक्ट को कम प्राइस में भी बेच सकता है, क्योंकि cost plus profit equals to selling price होता है, आपको पता होगा। तो अगर कॉस्ट कम होगा तो प्रॉफिट उसमें वो जोड़ेगा तो सेलिंग प्राइस कम ही होगा। जैसे अगर आपने बिस्किट आप बना रहे थे अब तक पाँच रुपये में और अब बनाने लगे आप दो रुपये में, तो दो रुपये में आप तीन रुपये का प्रॉफिट जोड़ेंगे तो आप बिस्किट अपना आराम से पाँच रुपये में बेच देंगे। लेकिन पहले बना रहे थे पाँच रुपये में, उसमें जोड़ते थे प्रॉफिट तीन रुपये का, तो आप आठ रुपये में बिस्किट बेचते थे। कंज्यूमर खुश कब होगा? जब आप पाँच रुपये में बेचेंगे, क्योंकि हिंदुस्तान का कंज्यूमर बड़ा ही नौटंकीबाज है। वो कंज्यूमर महंगे प्रोडक्ट्स नहीं खरीदना चाहता है, क्योंकि भाई मिडिल क्लास की जनता है और सबके पास जेब में उतना पैसा नहीं है, इंक्लूडिंग you and मी। तो हम हमेशा जब जाते हैं दुकानों पे तो बार्गेनिंग करते हैं, मोल भाव करते हैं कि नहीं इतने में दे दो, इतने में दे दो। अगर मुझे पहले से वो प्रोडक्ट उतने ही पैसे में मिले जितने में मैं चाहता हूँ तो बहुत अच्छा हो जाएगा मेरे लिए। तो प्रोडक्शन कंसेप्ट यही कहता है कि कंज्यूमर को आप क्वालिटी पे कम, क्वालिटी पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। कंज्यूमर को आप कोई भी प्रोडक्ट दीजिए, वो प्रोडक्ट हर जगह अवेलेबल होना चाहिए और वो प्रोडक्ट एक्सपेंसिव नहीं होना चाहिए, वो सस्ता होना चाहिए, तो आपका प्रोडक्ट बहुत बिकेगा। मतलब प्रोडक्शन कंसेप्ट का मकसद है केवल आपको प्रोडक्ट बना देना है और थोड़ा सस्ता रखना है, उस प्रोडक्ट को हर जगह रखना है, तो आपका प्रोडक्ट डेफिनेटली बहुत सारा बिकेगा और आप बहुत सारा प्रॉफिट मार्केट में कमा लेंगे। ठीक है, I think आपको समझ में आ गया होगा। पहला क्वेश्चन प्रोडक्शन कंसेप्ट से ये बनता है कि in which concept consumers, in which concept the producers aim at high production volume. किस प्रोडक्शन किस कंसेप्ट में, किस मार्केटिंग कंसेप्ट में प्रोड्यूसर्स का मकसद होता है बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन करना, तो वो है आपका प्रोडक्शन कंसेप्ट। अच्छा, एक और क्वेश्चन बनता है किस कंसेप्ट में प्रोड्यूसर का मकसद होता है इनएक्सपेंसिव प्रोडक्ट्स को बेचना, तो वो है आपका प्रोडक्शन कंसेप्ट। प्रोडक्शन कंसेप्ट का मकसद होता है कि हम इनएक्सपेंसिव प्रोडक्ट बेचें और वो प्रोडक्ट्स वाइडली अवेलेबल हो, मतलब हर जगह मौजूद हो। चलिए दूसरा है प्रोडक्ट कंसेप्ट, ये बड़ा ही अच्छा है। प्रोडक्ट कंसेप्ट ये कहता है कि भाई देखो, हमको ये मतलब नहीं है कि हमको ज़्यादा बनाना है या कम बनाना है, हमको ये मतलब है कि हम जो भी बनाएंगे क्वालिटी प्रोडक्ट बनाएंगे। तो प्रोडक्ट कंसेप्ट फोकस करता है प्रोडक्ट की गुड क्वालिटी पे, प्रोडक्ट के इम्प्रूवमेंट पे, और ये कहता है कि हम प्रॉफिट कमाएंगे through providing better quality product. मतलब प्रोडक्ट कंसेप्ट कहता है कि हमको प्रॉफिट कमाना है, डेफिनेटली हम भाई मार्केट में आए हैं प्रॉफिट कमाने के लिए, लेकिन हम बेचेंगे better quality product, best quality product, और उस बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट को बेच के हम प्रॉफिट कमाएंगे तो हम भी खुश, कंज्यूमर भी खुश। ठीक है, चलिए अगला है consumers prefer product of greater quality regardless of price. कुछ ऐसे कंज्यूमर होते हैं तो कंज्यूमर ये चाहता है कि उसको बेटर क्वालिटी प्रोडक्ट मिले और उसको इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता है ना कि प्राइस कितना है। जैसे जो भी रिच क्लास के लोग होते हैं, जो भी बहुत अमीर होते हैं, उनको प्रोडक्ट की क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ नहीं करना होता है। वो कोई भी प्राइस पे करने के लिए तैयार होते हैं, बस प्रोडक्ट की क्वालिटी बेस्ट होनी चाहिए, ठीक है। तो आपका प्रोडक्ट कंसेप्ट कहता है कि भाई हम सुपीरियर क्वालिटी प्रोडक्ट डेवलप करेंगे और उस प्रोडक्ट में हम डेवलप करके रुक नहीं जाएंगे, कंसिस्टेंटली इम्प्रूवमेंट भी करेंगे, सुधार करेंगे, हमेशा करते रहेंगे सुधार, क्योंकि दुनिया बदल रही है, लोगों की ज़रूरतें, लोगों की इच्छाएं, लोगों की पसंद और नापसंद बदल रहे हैं। तो बदलते हुए पसंद और नापसंद को देखते हुए हम अपने प्रोडक्ट्स में कंसिस्टेंटली इम्प्रूवमेंट करेंगे और जो कस्टमर चाहता है वही उसको मिलेगा, वही इंग्रेडिएंट और वही विटामिन्स, वही प्रोटीन्स मिलेंगे जो वो उस प्रोडक्ट में देखना चाहता है, ठीक है। चलिए अगला है सेलिंग कंसेप्ट। भाई ये सबसे वाहियात कंसेप्ट है जिसको मैं बिल्कुल भी पसंद नहीं करता हूँ। सेलिंग कंसेप्ट ये कहता है कि भाई हमको हर वो कोशिश करनी है जिससे हमारा प्रोडक्ट खूब बिके। अरे भाई अगर आपके प्रोडक्ट में दम होगा, अगर आपके प्रोडक्ट में सच में ताकत होगी, आपका प्रोडक्ट बेस्ट क्वालिटी का होगा, तो दुनिया की कोई भी ताकत आपके प्रोडक्ट को मैक्सिमम सेल होने से नहीं रोक सकती है। लेकिन सेलिंग कंसेप्ट ये कहता है कि भाई हमको और चीज़ से मतलब नहीं है, it focuses on every possible sale of product regardless of products quality और नीड ऑफ द कंज्यूमर. मतलब सेलिंग कंसेप्ट ना कंज्यूमर की ज़रूरत को समझता है और ना ही प्रोडक्ट की क्वालिटी को समझता है। वो कहता है बेटा हमको तो प्रोडक्ट बेचना है किसी भी कीमत पे, और प्रोडक्ट चाहे कैसा भी हो, कंज्यूमर चाहे कुछ भी चाहता हो, हमने डेवलप कर लिया है प्रोडक्ट तो हमारा नुकसान नहीं होगा, हमको बेचना है। और बेचने के लिए जो भी सेलिंग टेक्निक है, जो भी मार्केटिंग टेक्निक है, हम वो सारी मार्केटिंग टेक्निक लगाएंगे और एग्रेसिव सेलिंग करेंगे। क्या करेंगे? एग्रेसिव सेलिंग करेंगे, मतलब बहुत सारी सेलिंग करेंगे। चलिए अब ये जो कंसेप्ट होता है सेलिंग कंसेप्ट, ये बड़ा ही फेल्ड कंसेप्ट है, मतलब सक्सेसफुल नहीं हो पाता है क्योंकि यहाँ पे कस्टमर का सेटिस्फेक्शन ही नहीं है। मान लीजिए आपने एक बार बेच भी दिया प्रोडक्ट, आपने बहुत अच्छा प्रोडक्ट नहीं बनाया था, आपने खूब मार्केटिंग की थी, झूठ बोला था कस्टमर से कि प्रोडक्ट बेहतर है, बेहतर है, बेहतर है, आपने एक बार बेच दिया, लेकिन अगली बार कस्टमर मूर्ख नहीं है, बेवकूफ़ नहीं है, कस्टमर समझ जाएगा इस प्रोडक्ट में कोई दम नहीं है और वो दोबारा आपका प्रोडक्ट नहीं खरीदेगा, ठीक है। तो रिपीटेड सेलिंग नहीं होती है सेलिंग कंसेप्ट में। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि किस कंसेप्ट में रिपीटेड सेलिंग नहीं होती है, तो सेलिंग कंसेप्ट में रिपीटेड सेलिंग नहीं होती है क्योंकि कस्टमर सेटिस्फाइड ही नहीं है तो वो दोबारा क्यों खरीदने आएगा आपकी दुकान पे। चलिए अगला है मार्केटिंग कंसेप्ट। ये क्या है? तो मार्केटिंग कंसेप्ट कहता है भाई देखो हमको कुछ नहीं पता है, हमारा कंज्यूमर हमारे लिए भगवान है, वो देवता है, वो जो चाहेगा हम वही बनाएंगे, वो हम वही बेचेंगे। बड़ा ही शानदार कंसेप्ट है। बिल्कुल यही कंसेप्ट आज की हर कंपनी फॉलो करती है और ये कहती है कि भाई हमको कुछ मतलब नहीं है, हमको अपने प्रोडक्ट से भी मतलब नहीं है, हमको कंज्यूमर से मतलब है। कंज्यूमर हमारा भगवान है और कंज्यूमर जो चाहेगा हम वही प्रोडक्ट बनाएंगे और वही उसको परोसेंगे, ठीक है। ये कहता है आपका मार्केटिंग कंसेप्ट। क्लियर होगा? चलिए, मार्केटिंग कंसेप्ट में भी आप ज़रूर मार्केटिंग करते होंगे, लेकिन वो अलग बात है। मार्केटिंग तो भाई हर कंसेप्ट में आप करेंगे, लेकिन आप आपका ओरिएंटेशन क्या है मार्केटिंग कंसेप्ट में? आपका ओरिएंटेशन है कस्टमर के टुवर्ड, मतलब आप केवल कस्टमर को देख रहे हैं, कस्टमर की नीड को समझ रहे हैं, कस्टमर की वांट्स को समझ रहे हैं। तो मार्केटिंग कंसेप्ट ये कहता है कि कस्टमर की नीड्स को समझेंगे, कस्टमर की वांट्स को समझेंगे और जो कस्टमर चाहता होगा वही हम बेचेंगे। और मार्केटिंग कंसेप्ट एक और चीज़ है, पुल स्ट्रेटजी का यूज़ करता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं societal marketing concept, the last concept of this chapter, और यही लास्ट टॉपिक भी है इस चैप्टर का। ये क्या है? Societal marketing concept emphasizes the importance of the well being of the consumer and society as the main motive. Social and ethical considerations are taken into account during the marketing practices. मतलब सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट कहता है कि भाई देखो, हमको कंज्यूमर का नुकसान नहीं करना है, हमको सोसाइटी में सामान बेचना है, हमको सोसाइटी में कंज्यूमर रहता है, हमारे सोसाइटी में हमारा कंज्यूमर रहता है, तो कंज्यूमर को हम जो भी सामान बेचेंगे वो बेस्ट बेचेंगे और कंज्यूमर के प्रेफरेंस नीड को समझ के बेचेंगे। अब आप कहेंगे सर ये तो मार्केटिंग कंसेप्ट भी कहता है, लेकिन सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट ध्यान रखता है कि कंज्यूमर का कहीं नुकसान ना हो जाए, जबकि मार्केटिंग कंसेप्ट कहता है कि हमको कंज्यूमर के हिसाब से प्रोडक्ट डेवलप करना है, वहाँ पे नुकसान होने की बात नहीं की जा रही है। यहाँ पे कह रहा है कि हमको कंज्यूमर का वेलबींग पे ध्यान देना है, कंज्यूमर अच्छा होना चाहिए, कंज्यूमर खुश होना चाहिए और कंज्यूमर को अच्छा फील होना चाहिए हमारे प्रोडक्ट को कंज्यूम करके, ठीक है। और सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट कोई भी अनएथिकल और इलीगल मार्केटिंग प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट नहीं करता है। ये भी इंपॉर्टेंट है कि कौन सा ऐसा मार्केटिंग कंसेप्ट है जो इलीगल और अनएथिकल मार्केटिंग टेक्निक्स को यूज़ नहीं करता है, तो वो है आपका societal marketing concept. I think ये क्लियर होगा। चलिए, ये है आपका third chapter and last chapter. I think इसके, इसके पीडीएफ में कोई जो दिक्कत हुआ है, एक मिनट, चलिए दो ही चैप्टर्स को रहने देते हैं इस लेक्चर में, बाकी जो बच गया है थर्ड चैप्टर वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, क्योंकि लेक्चर भी काफ़ी लंबा हो गया, थर्टी फाइव मिनट्स का लेक्चर है आपका। इस लेक्चर में इतना ही काफ़ी है। बाकी अगर आप कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं, पूरी तैयारी करना चाहते हैं, targetgurukul ऐप को डाउनलोड करिए, सारथी को ज्वाइन करिए। और एक चीज़ और, Sarthi for BCom fourth semester का WhatsApp Group जरूर ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। अच्छा, एक क्वेरी और है कि सर पी वाई क्यू का वीडियो कब आएगा, तो पी वाई क्यू का वीडियो भी बहुत जल्द आने वाला है। पहले थोड़ा पढ़ाई कर लीजिए ताकि आपको पी वाई क्यू का जो वीडियो है उसमें आपको क्वेश्चन समझ में आए। अगर आप कुछ पढ़े नहीं होंगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा, इसलिए आपके लिए स्पेशल वन शॉट की क्लासेस रिकॉर्ड हो रही हैं। और ऐप वाले बच्चे परेशान ना हो, आपको तो क्लासेस लाइव रो, रोज़ मिलती हैं, आपके लिए वन शॉट भी अपलोड किया जा रहा है। तो ये जो लेक्चर है जो आप यूट्यूब पे देख रहे हैं, ये लेक्चर आपको ऐप में भी मिलेगा। इसके अलावा जो आपकी ऐप पे लाइव क्लासेस हो रही हैं वो भी चलती रहेंगी और एम सी क्यूज़ वगैरह आपको मिलते रहेंगे, पी वाई क्यू भी आपको मिलता रहेगा। आप बिल्कुल संतुष्ट रहिए, कोई चिंता करने की बात नहीं है। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, जो बच्चे सारथी ज्वाइन नहीं किए हैं कर लीजिए, नहीं तो आप पछताएंगे आखिरकार। That's it. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में पूरी ऊर्जा के साथ।